ये स्केट से एक पार में कितने गुपारे फोड़ पाएंगे? सबसे पहले इनको गुपारे को फोड़ने के लिए मैं जा रहा हूं जो अराम से फूड़ गए से चार गुपारे लगाए और इनको भी फोड़ दिया अब तेकते आठ गुपारों के साथ क्या होता है? इनको भी फोड़ के 14 खुपारे लगा के मैं आ रहा हूं पीछे से स्केट से लाता हुआ ये सब भी फूड़ गए पर क्या मैं 25 खुपारे भी आराम से फोड़ दूगा? बस एक गुपारा बज़ गया इसलिए है 50 खुपारे जिनको मैं एक पाल में भोड़ने वाला हूं पचास खुपारे तो नहीं भोड़ पाया और लास्ट फिर से गिरता गिरता बज़ गया